क्लास तो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं ग्रुप टू एलिमेंट्स। ग्रुप वन हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है। अब देखिए, बहुत ऐसा होता है कि बच्चे बहुत फंसते हैं इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में। लोगों की यह धारणा है कि इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री बहुत डिफिकल्ट होता है, लेकिन इन सभी धारणाओं को समाप्त किया जा सकता है इसके बारे में नहीं सोचकर। कैसे? आपको सिर्फ जो थर्ड चैप्टर है हमारा पीरियोडिक प्रॉपर्टीज, जहां पर हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, आयनन एंथैल्पी, इलेक्ट्रॉन प्राप्ति एंथैल्पी, इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी जिसे हम विद्युत ऋणात्मकता कहते हैं, मेटालिक कैरेक्टर, धात्विक अधात्विक प्रॉपर्टीज, इन सभी के बारे में अगर आप अच्छे से पढ़े हैं, अच्छे से समझा है, इन सभी पर आधारित प्रश्नों को किया है, तो आपको S block, P block, D block या एफ ब्लॉक कहीं भी दिक्कत नहीं होगी। तो इन सभी चीजों को सबसे पहले पढ़ना, अच्छे से उनके सारे प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना बहुत जरूरी है। तभी हम अपने एस ब्लॉक की बात करें या पी ब्लॉक की, तभी ये सारे चैप्टर्स आपके अच्छे से क्लियर होंगे। तो व्युत्पत्ति की ई पाठशाला में आज हम स्टार्ट करेंगे ग्रुप टू एलिमेंट्स। तो आइए देखते हैं ग्रुप टू एलिमेंट्स में कौन-कौन से तत्व प्रेजेंट होते हैं। तो यहां पे देखिए ग्रुप टू एलिमेंट्स में हमारे पास जो तत्व है वह है beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium और रेडियम। इनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखना सीखेंगे, फिर इनके आयनन एंथैल्पी के बारे में भी बात करेंगे। तो आइए देखते हैं इनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होता है। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को देखने के लिए सबसे पहले आपको पता होना चाहिए इनका परमाणु क्रमांक, कि इनका परमाणु क्रमांक क्या है। जैसे बेरिलियम का परमाणु क्रमांक चार है, अगर उसमें आपने आठ जोड़ा तो आपको मिलेगा मैग्नीशियम। उसके बाद अगर उसमें आपने फिर से आठ को ऐड किया तो बीस, फिर अड़तीस, फिर छप्पन और फिर वैसे अठासी आता है। तो यह तो इनका परमाणु क्रमांक है। आपको परमाणु क्रमांक सभी का याद करने की जरूरत नहीं, लेकिन आपको एटलीस्ट स्ट्रॉन्शियम तक तो याद होना ही चाहिए। अब हम बात करेंगे इसके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास की। तो आइए देखते हैं बेरिलियम, मैग्नीशियम और कैल्शियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होता है। बात करेंगे बेरिलियम के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास की। यहां पे हम देखते हैं बेरिलियम जिसका परमाणु क्रमांक चार है, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा one S two, two S two. ये चीज हमने कहाँ लिखना सीखा था, या हमने स्ट्रक्चर ऑफ एटम जिसे हम परमाणु की संरचना भी बोलते हैं, वहां पर हमने इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को लिखना सीखा था। तो आप वहां पे जाके कि कैसे इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखा जाता है उसे जरूर देखिए। उसके बाद बात करेंगे हम बेरिलियम के बाद आता है हमारा मैग्नीशियम जिसका परमाणु क्रमांक बारह होता है। यहां पे कैसे देखेंगे, one S two, two S two, two P six और फिर आएगा हमारा थ्री एस टू।
तो ये चीज हमने यहाँ पे समझ ली। इसके बाद बात करेंगे कैल्शियम की। कैल्शियम का परमाणु क्रमांक 20 होता है। क्या होगा? One S two, two S two, two P six, three S two, फिर आएगा आपका थ्री पी सिक्स और फिर आपका फोर एस टू। तो यहां पर हमें क्या समझ में आता है कि कैल्शियम जिसका परमाणु क्रमांक 20 है, यहां पर आप देख सकते हैं 2 4, यहां पे 10 12 18। अब यहां पे देखिए कि जो अंतिम, अंतिम यहां पे जो कोश है वह 4 है, मतलब कैल्शियम के पास जो कोश की संख्या है वह 4 होगी। यहां पे हम इसे इस तरह से दर्शा सकते हैं, 1 2 3 और 4। फिर बात करते हैं मैग्नीशियम की, तो यहां पे थ्री एस टू है, मतलब इसके पास कोश की संख्या क्या है, 3। तो यहां पे हमने लिखा 1 2 और इस तरह से यह 3 हो गया। अब यहां पे बेरिलियम की बात करते हैं, इसके पास कोश की संख्या 2 है। तो बच्चों हमें क्या समझ में आता है कि जब हम ऊपर से नीचे की ओर आते हैं तो यहां पर जो परमाणु का आकार है वो बड़ा होता है। और हमें क्या समझ में आता है, यहां पे हम देखते हैं कि अंतिम कोश में टू एस टू इलेक्ट्रॉन्स है, मतलब यहां पे देखिए टू एस टू, यहां पे थ्री एस टू, यहां पर फोर एस टू। इसका अर्थ है कि वर्ग 2 का जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है वो होगा एन एस टू। यहां पर ये इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा। तो ये चीजें हमने यहां पर समझी। वर्ग 2 के एलिमेंट्स को अगर हम देखें तो हम देखते हैं कि बेरिलियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम, उसके बाद स्ट्रॉन्शियम, बेरियम और रेडियम आता है। तो हम देखते हैं कि जब हम वर्ग में ऊपर से नीचे की ओर आते हैं तो हम क्या देखते हैं कि यहां पर कोश की संख्या बढ़ जाती है। बात करें अगर बेरिलियम की तो यहां पर इसके पास 2 कोश है। अगर मैग्नीशियम की बात करें तो इसके पास 3 कोश है। ठीक उसी प्रकार अगर कैल्शियम की बात करें तो इसके पास 4 कोश है। मतलब यहां पर धीरे धीरे ऊपर से जब हम नीचे की ओर आते हैं तो आकार बड़ा होता है। तो यहां पर सबसे बड़ा आकार किसका होगा, हम देखते हैं कि यहाँ पे बेरियम, स्ट्रॉन्शियम और, तो अगर आकार की बात करें तो यहाँ पे हम देखेंगे कि स्ट्रॉन्शियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम और फिर आएगा हमारा बेरिलियम। तो यह आकार की बात हुई किसकी, परमाणु की। यहां पर हमने किसके बारे में बात किया, परमाणु के आकार की। अब हम बात करेंगे आयनिक त्रिज्या की। ये चीजें हमने ऑलरेडी डिस्कस की हैं।
चैप्टर थर्ड में, लेकिन यहाँ पर फिर भी हम समझ लेते हैं कि जब हम ऊपर से नीचे की ओर आते हैं तो आकार बड़ा होता है। तो यहाँ पे स्ट्रॉन्शियम यानी ये स्ट्रॉन्शियम बोलिए, यहाँ पे बेरियम बोलिए, इन सभी का आकार बड़ा होगा। अब बात करते हैं आयनिक त्रिज्या की। बात जब आयनिक त्रिज्या की होती है तो हम वहां पर नंबर ऑफ प्रोटॉन की संख्या को देखते हैं। कैसे देखते हैं? देखिए, अगर हमारे पास मैग्नीशियम है और मैग्नीशियम टू प्लस है, अब यहां पर हम देखेंगे कि प्रोटॉन की संख्या कितनी है, तो यहां पे प्रोटॉन की संख्या 12 और यहां भी 12 है। इलेक्ट्रॉन की संख्या यहां पे 12 और यहां पर 10 है। तो बच्चों इस बात को आपको याद रखना है कि अगर त्रिज्या की बात करें यहां पर आकार की, तो जितना ज्यादा प्रोटॉन की संख्या यहां पर हम आकार की बात करेंगे तो यहां पर हम क्या देखेंगे कि यहां पे 12 प्रोटॉन है और यहां पे 10 इलेक्ट्रॉन है। यहां पर हम देखते हैं कि नाभिक में 12 प्रोटॉन है, यहां पे 12 प्रोटॉन है, जबकि इलेक्ट्रॉन की बात करें तो यहां पे इनके पास सिर्फ 10 इलेक्ट्रॉन है, यहां पर 10 इलेक्ट्रॉन है। तो अब देखिए 12 प्रोटॉन 10 इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर बहुत शक्ति से आकर्षित करेगा। क्यों? यहां पर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की बात करते हैं। हम क्या देखते हैं कि यहां पर 12 पॉजिटिव है और 10 नेगेटिव है, तो यहां पर पॉजिटिव जो धनायन है वह डोमिनेट करेगा। धनायन कहां पर है? नाभिक के अंदर। तो यहां पे जो पॉजिटिव पावर है वह सभी इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर आकर्षित करेगा बहुत ज्यादा फोर्स से। यहां पे हम देखते हैं 12 पॉजिटिव है और 12 नेगेटिव है। इसका अर्थ क्या है कि यहां पर दोनों जगह परमाणु के पास, यहां पर दोनों जगह हम देखते हैं कि प्रोटॉन की संख्या 12 लेकिन इलेक्ट्रॉन की संख्या अलग-अलग है। क्योंकि इलेक्ट्रॉन को परमाणु में उपस्थित जो नाभिक है, नाभिक में उपस्थित जो प्रोटॉन है अपनी ओर आकर्षित करता है, तो यहां पर जो आकर्षण होगा वो ज्यादा होगा। यहां पर आकर्षण क्या होगा? ज्यादा होगा। ज्यादा आकर्षण होने के कारण यहां पर जो साइज होगा वह छोटा होगा। तो यहां पर मैग्नीशियम का आकार बड़ा होगा और मैग्नीशियम टू प्लस का आकार छोटा होगा। तो ये चीज हमने यहां पर समझी। यहां पर आकार की बात करते हैं तो जैसे जैसे धनायन बढ़ता है वैसे वैसे यहां पर साइज छोटा होता है। तो अगर हम देखें यहां पर, जैसे मान लीजिए आपके पास मैग्नीशियम थ्री प्लस है तो इसका आकार सबसे छोटा होगा।
फिर बात करेंगे मैग्नीशियम टू प्लस की और फिर देखेंगे यहाँ पर मैग्नीशियम। इन सभी के पास 12 प्रोटॉन है, इन सभी के पास 12 प्रोटॉन है, लेकिन यहाँ पे इलेक्ट्रॉन की संख्या अलग-अलग होगी। तो जितना ज्यादा प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर आकर्षित करेगा उतनी छोटी त्रिज्या होगी, क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ज्यादा है। इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स क्या होता है? या दो डिफरेंट चार्जेस के बीच में एक आकर्षण बल होता है। यहां पर हम क्या देखते हैं कि पॉजिटिव चार्ज जो नाभिक में स्थित है वो कहां पर स्थित है? नाभिक में। वह इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर बहुत अच्छे से और बहुत जोरों से आकर्षित करता है, जिसके कारण यहां पर आयन का साइज छोटा हो जाता है। तो यहां पर जैसे जैसे धनायन बढ़ेगा वैसे वैसे आकार छोटा होगा। तो यहां पे हम देखते हैं कि मैग्नीशियम का आकार बड़ा होगा मैग्नीशियम टू प्लस की तुलना में। आइए एक प्रश्न को करके देखते हैं। यहाँ पे जो प्रश्न दिया गया है यहाँ पर आपको आकार के आधार पे बताना है कि किसका आकार बड़ा है। तो देखिए सबसे पहले हम अपने बेसिक चीजों को समझते हैं। हम देखते हैं कि बेरिलियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम, स्ट्रॉन्शियम, जब हम नीचे की ओर आते हैं तो आकार बड़ा होता है। क्या होता है बच्चों? आकार बड़ा होता है। यहां पर आकार इंक्रीज होता है। इस चीज को हमने यहां पर समझा। इसका मतलब क्या है कि कैल्शियम का आकार सबसे ज्यादा बड़ा होगा मैग्नीशियम की तुलना में। यहां पे कैल्शियम का आकार बड़ा होगा मैग्नीशियम की तुलना में। अब हम क्या देखते हैं कि यहां पर मैग्नीशियम टू प्लस है और कैल्शियम टू प्लस है। तो अगर हम यहां पर इनके आयन को देखें, इनके आयन को देखें तो भी हम कह सकते हैं कि अगर हमारे पास बेरिलियम टू प्लस है, मैग्नीशियम टू प्लस है, कैल्शियम टू प्लस है, तो यहां पर भी जब नीचे की ओर आएंगे तो आकार बड़ा होगा। मतलब कैल्शियम टू प्लस का आकार मैग्नीशियम टू प्लस की तुलना में बड़ा होगा। ये चीज हमने यहां पे समझी। तो यहां पे हम देखते हैं कि जो सबसे छोटी आकृति होगी वो होगी हमारे मैग्नीशियम टू प्लस की, वो सबसे छोटी आकृति होगी मैग्नीशियम टू प्लस की। बात करेंगे कैल्शियम टू प्लस और मैग्नीशियम में किसकी आकृति छोटी होगी, बड़ी होगी, तो उसे देखते हैं कि कैल्शियम टू प्लस और मैग्नीशियम की बात करें, यहां पे प्रोटॉन की संख्या 20 है और यहां पे 12 है। यहां पे इलेक्ट्रॉन की संख्या 18 है और यहाँ पे यहाँ पे हमें इलेक्ट्रॉन की संख्या 12 है। तो यहाँ पर हम क्या देखते हैं कि यहाँ ना प्रोटॉन की संख्या समान है ना इलेक्ट्रॉन की, मतलब यहाँ पर आप कोई भी लॉजिक नहीं लगा सकते। तो इसलिए हम यहाँ पे अपने बेसिक नॉलेज के साथ चलेंगे। कैल्शियम और कैल्शियम टू प्लस में हम देखते हैं कि कैल्शियम टू प्लस का आकार छोटा होगा, तो यहाँ पर कैल्शियम टू प्लस हमारा आगे होगा और मैग्नीशियम पीछे होगा, क्योंकि यहाँ पे ना प्रोटॉन की संख्या समान थी ना इलेक्ट्रॉन की संख्या समान थी, तो यहाँ पर हमारा ये ऑर्डर हमें मिलेगा। ग्रुप टू एलिमेंट्स में हमने अभी तक इलेक्ट्रॉनिक विन्यास देखा। हमने देखा कि जब हम ग्रुप में ऊपर से नीचे की ओर आते हैं तो परमाणु का साइज यानी आकार बड़ा होता है। फिर हमने इसके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के बारे में समझा कि इनका जो जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वह एन एस टू है, मतलब अंतिम कोश में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। बात की हमने आयनिक और परमाणु त्रिज्या की। अगर आपके पास मैग्नीशियम टू प्लस है और मैग्नीशियम है, मतलब यहां पर मैग्नीशियम का आकार बड़ा होगा। जितना ज्यादा प्रोटॉन होगा और वहां पर हम प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन की तुलना करेंगे और देखेंगे कि कहां पर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ज्यादा है। जहां पर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ज्यादा होगा, मतलब अगर नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन की संख्या इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर ज्यादा आकर्षित करेगी तो वहां पे आयन का साइज छोटा होता है। तो ये चीज हमने समझी। अब बात करेंगे हम अपने आयनन एंथैल्पी के बारे में कि आयनन एंथैल्पी क्या होता है। जैसा कि बच्चों आप जानते हैं कि आयनन, आयनन एंथैल्पी में हमने देखा था कि किसी भी एलिमेंट के गैसियस स्टेट में अगर उस गैसियस स्टेट से एक इलेक्ट्रॉन रिमूव किया जाता है, जितनी ऊर्जा की आवश्यकता होती है उसे हम आयनन एंथैल्पी कहते हैं। आयनन एंथैल्पी और क्या कहती है इसे भी समझते हैं। तो आइए देखते हैं कि प्रथम आयनन एंथैल्पी का मान यहां पर क्षार धातुओं के प्रथम आयनन एंथैल्पी की मान की तुलना में अधिक होता है। इन सभी बातों को हम समझेंगे। जबकि द्वितीय आयनन एंथैल्पी का मान क्षार धातुओं के द्वितीय आयनन एंथैल्पी के मानों की तुलना में कम होता है। क्या है इसका अर्थ, इसे देखते हैं। तो बात करते हैं हम यहां पर, अगर हमने यहां पर लिया आपके लिए, यहां पर हम बच्चों लेते हैं सोडियम और मैग्नीशियम। यहां पर हमने लिया सोडियम और मैग्नीशियम की तुलना करते। सोडियम अगर गैसियस स्टेट से सोडियम प्लस गैसियस स्टेट में जाता है तो हम यहां पर क्या देखेंगे कि यहां पे जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है one S two, two S two, two P six, three S one है। यहां पे यह क्या है, थ्री एस वन है। यहां पर जो हमें इलेक्ट्रॉनिक विन्यास मिलेगा वो होगा one S two, two S two, two P सिक्स, मतलब पहले यह अस्थाई था, अब यह स्थायी हो गया है। यहां पर ये चीजें हमने समझी, मतलब यहां पर ऊर्जा की आवश्यकता कम होगी। यहां पर क्या होगी बच्चों? ऊर्जा की आवश्यकता कम होगी। यहां पर हमें ऊर्जा की आवश्यकता कम होगी, क्योंकि यहां पर ये पहले अस्थायी था, फिर जैसे ही एक इलेक्ट्रॉन गया या स्थायी हो गया, तो ऊर्जा की आवश्यकता कम होगी। यहां पर ये चीज हमने समझी, यहां पर ऊर्जा की आवश्यकता कम होगी। बात करते हैं मैग्नीशियम से मैग्नीशियम टू प्लस बनाने के लिए या मैग्नीशियम प्लस बनाने के लिए। तो मैग्नीशियम प्लस में जब हम गैसियस स्टेट में देखते हैं तो यहां हम देखते हैं one S two, two S two, two P six, three S two. यहां पे देखते हैं one S two, two S two, two P six, three S two. यहां पे इलेक्ट्रॉनिक विन्यास देखिए थ्री एस टू, यानी एस कक्षक पूरी तरह से भरा हुआ है, मतलब स्टेबल है, स्थायी है। इसका अर्थ क्या होता है बच्चों? यह स्टेबल है। जब इसमें से एक इलेक्ट्रॉन हमने बाहर निकाला तो यह चेंज हुआ one S two, two S two, two P six, three S one में। यहां पर हम क्या देखते हैं कि यह स्थायी से अस्थायी हो गया। इसका अर्थ है कि हमें यहां पे ऊर्जा की आवश्यकता ज्यादा होगी। क्या होगी यहां पर? ऊर्जा की आवश्यकता ज्यादा होगी। क्यों ज्यादा होगी? क्योंकि यहां पे कोई चीज स्टेबल थी, यहां पर यह स्टेबल था, आपने वहां पर जबरदस्ती एनर्जी सप्लाई की और उसे अनस्टेबल बना दिया। अब जब यह अनस्टेबल बन गया है, इसका अर्थ क्या है? क्योंकि यहां पे इलेक्ट्रॉन रिमूव करने के लिए, यहां पर हमें इलेक्ट्रॉन रिमूव करने के लिए ऊर्जा की आवश्यकता ज्यादा होगी, यहां पे ऊर्जा की आवश्यकता ज्यादा होगी। तो ये चीज हमने यहां पर समझी, ऊर्जा की आवश्यकता ज्यादा होगी। तो यही चीज यहां पर लिखा हुआ है कि प्रथम आयनन एंथैल्पी, मतलब एक इलेक्ट्रॉन रिमूव करने के लिए मैग्नीशियम यानी जो कि ग्रुप टू के तत्व है, उन्हें ज्यादा ऊर्जा की आवश्यकता होती है ग्रुप वन की तुलना में। तो यहां पे हम देखेंगे, अगर हम आईपी वन की बात करें, अगर हम आईपी वन की बात करें तो हम देखेंगे कि ग्रुप टू ग्रुप टू में हमें ज्यादा एनर्जी लगता है ग्रुप वन की तुलना में। तो ये चीज यहां पर लिखी हुई है कि प्रथम आयनन एंथैल्पी का मान क्षार धातुओं के प्रथम आयनन एंथैल्पी की मान की तुलना में अधिक है। क्षार धातुएं कौन? ग्रुप वन। तो यहां पर ग्रुप टू का आईपी वन ज्यादा होता है ग्रुप वन के तुलना में, तो ग्रुप टू का ज्यादा होता है। तो ये चीज को आप नोट कर लीजिए बच्चों, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे नोट कर लीजिए, ये बहुत जरूरी है कि प्रथम आयनन एंथैल्पी का अर्थ क्या होता है। एक इलेक्ट्रॉन रिमूव करने के लिए हमें जितनी ऊर्जा की आवश्यकता होती है गैसियस स्टेट में, तो ये चीज हमने यहां पर समझी। अब बात करेंगे हम इसके द्वितीय आयनन एंथैल्पी के बारे में। अब हम इनके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को देखेंगे। देखिए सोडियम प्लस है, मतलब क्या है, ऑलरेडी एक इलेक्ट्रॉन निकल चुका है, अब यह सोडियम टू प्लस बना रहा है। फिर हम देखेंगे मैग्नीशियम प्लस से मैग्नीशियम टू प्लस, इसे हम क्या कहेंगे, आयनन एंथैल्पी टू, द्वितीय आयनन एंथैल्पी। यहां पे इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को देखते हैं क्या होगा, one S two, two S two, two P six, three S one. यहां पर ये क्या था बच्चों, यहां पर या हमारा यहां पे थ्री एस वन नहीं होगा, यहां पर यह टू पी सिक्स होगा। फिर यहां पे हम देखेंगे यह स्थायी था, ये क्या है, यह स्थायी है, क्योंकि अगर आप टू पी सिक्स को देखें, यहां पर टू पी सिक्स कक्ष पूरी तरह से भरा हुआ है और यहां पर ये चेंज हो जाएगा one S two, two S two, two P five में। यह स्थायी से अस्थायी हुआ है, मतलब ज्यादा ऊर्जा की जरूरत है, एनर्जी ज्यादा लगेगी, ऊर्जा की जरूरत क्या होगी, ज्यादा होगी। यहां पे हम लिखते हैं ऊर्जा की जरूरत ज्यादा होगी। फिर हम बात करेंगे मैग्नीशियम प्लस से मैग्नीशियम टू प्लस की। यहां पे देखिए one S two, two S two, two P six, three S one, यहां पे थ्री एस वन है, यहां पे क्या होगा one S two, two S two, two P six. इसका मतलब क्या है, यहां पर यह अस्थाई था और यहां पर ये स्थायी हो जाएगा। इसका अर्थ ये है कि यहां पर ऊर्जा की जरूरत ज्यादा नहीं है, यहां ऊर्जा की जरूरत कम होगी, मतलब कम एनर्जी सप्लाई करने से इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा। अगर आपने एनर्जी कम भी सप्लाई की तो यहां पे इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा। मतलब द्वितीय आयनन एंथैल्पी ग्रुप टू एलिमेंट्स की कम होती है यहां पर ग्रुप वन की तुलना में। तो यहां पे अगर IP2 की बात करें, अगर हम यहां पर IP2 की बात करें तो हमने देखा ग्रुप वन यानी वर्ग एक, यहां पे वर्ग एक का आयोनाइजेशन पोटेंशियल ज्यादा होता है ग्रुप टू की तुलना में। जबकि अभी हमने पहले क्या लिखा था, IP1 यानी पहले इलेक्ट्रॉन को निकालने में ग्रुप टू की आयनन एंथैल्पी ज्यादा लगी थी ग्रुप वन की तुलना में, कंपैरिजन में। तो ये चीजें हमने समझी, आप इसे नोट कर लीजिए। स्थायी, अस्थायी, स्थायी मतलब स्टेबल, अस्थायी मतलब अनस्टेबल। अगर कोई चीज स्टेबल है और आप उसे जानबूझकर ज्यादा एनर्जी सप्लाई करके जबरदस्ती अनस्टेबल करते हैं तो वहां पर ऊर्जा की मात्रा हमें ज्यादा लगी। तो ये तो बात हुई हमारे आयनन एंथैल्पी की। आगे देखते हैं, तो यहां पर यही चीज लिखी हुई है कि प्रथम आयनन एंथैल्पी का मान क्षार धातुओं के प्रथम आयनन एंथैल्पी के मान की तुलना में अधिक है, जबकि द्वितीय आयनन एंथैल्पी का मान क्षार धातुओं के द्वितीय आयनन एंथैल्पी के मान की तुलना में कम है। तो इस चीज को हमने यहां पर प्रूफ भी कर दिया। अब देखते हैं कि यहां पर जलयोजन एंथैल्पी क्या होती है, इसे समझते हैं।